गॉलिवुड आक्टर विकी कोशल के पिता शाम कोशल इंडस्ट्री के जाने माने सीनियर अक्शन डिरेक्टर है अपने एक इंटर्व्यू में शाम कोशल ने स्टंट सीन्स को फिल्माने में होने वाले रिस्क और स्ट्रेस को लेकर बात की उन्होंने ये भी बताया कि कैसे शारुखान की फिल्म ओम शांतियों के आग लगने वाले सीन के दौरान वो रो पड़े थे एक वक्त था जब शाम कौशल फिल्मों में स्थन्ट भी किया करते थे उस वक्त का एक जरावना किस्सा सुनाते हुए उन्होंने बताया कि एक सीन के दौरान उनके कान जल गए थे उन्होंने कहा कि मैं एक स्टन्ट कर रहा था जिसमें मेरी पूरी बॉड़ी में आग लगी हुई थी और मुझे भाग कर जाना था और स्विमिंग पूल में कूदना था जब तक मैं स्विमिंग पूल तक पहुचा मैं आग की गर्माहट को महसूस करने लगा था मेरे कान जल गए थे तो मैंने अपने मार्क जोहां से मुझे कूदना था उससे पहले ही पूल में कूद गया मैं अपने उपर आग की लप्टे देख सकता था यही वो पल होते हैं जब आपकी जान ले लेते हैं अब आपको लगता है कि आपको हार्ट अटैक आने वाला है और मैं काफी बाब होया था